आजकल कंपटीशन का ज़माना है, इसीलिए हर माँ बाप को लगता है कि मेरा बेटा या मेरी बेटी हर एक क्लास में नंबर वन आए या ऐसे कुछ अच्छे मार्क्स लाए जिससे वो अच्छी कॉलेज में या अच्छे कोर्स में उसको इजीली एडमिशन मिल सके, उसका भविष्य ठीक से हो सके, वो ज़िंदगी में आगे बढ़ सके। और इसीलिए हर बच्चे की स्मरण शक्ति ठीक होना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर वह स्मरण शक्ति में बहुत अच्छे हैं तो फिर कोई भी पढ़ी हुई बात उनके दिमाग में ठीक से बैठ सकती है, या कोई भी विषय उन्होंने पढ़ने को लिया तो उसका आकलन इजीली हो सकता है। और इसीलिए स्मरण शक्ति ठीक रहना बहुत इम्पोर्टेंट है। लेकिन बहुत बार कुछ कारणों की वजह से स्मरण शक्ति ठीक होती नहीं है। जो कुछ पढ़ा है वो जल्दी भूल जाते हैं या जो कुछ पढ़ रहे वो दिमाग में ही नहीं रह रहा है। अगर ऐसी कुछ समस्या है तो ये वीडियो में हम कुछ ऐसे होम्योपैथिक रेमेडीज डिस्कस करने वाले हैं जो आपके बच्चों को स्मरण शक्ति में अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसके लिए लाभदायक हो सकती है। स्मरण शक्ति की कमी की सबसे इम्पॉर्टेंट दवा है बराइटा कार्ब। ये बच्चे में इनका जो दिमाग होता है ये बहुत सुस्त होता है और वैसे ही वो कम्प्लीटली खाली होता है। इनका ऑल अराउंड डेवलपमेंट होता ही नहीं है। मानसिक और शारीरिक तौर पे ये डेवलप ही होते नहीं है, उनका विकास कम्प्लीटली रुक जाता है। वैसे ये बच्चे बहुत डरपोक होते हैं। ये इतने डरपोक होते हैं कि वो अकेला रहना पसंद करते हैं, किसी से मिलजुल के रहना इनके लिए अच्छा नहीं होता, क्योंकि इन्हें ऐसे लगता है कि मैं बहुत ही कमज़ोर हूँ, मैं शारीरिक और मानसिक रूप से बहुत ही छोटा हूँ। और इसीलिए जब ये स्पेशली अजनबी लोगों से मिलते हैं तो उनको बहुत डर लगा रहता है और इसीलिए इनका एडाप्टेशन ऐसे होता है कि मैं अजनबी लोगों से मिलूँ ही नहीं। इसलिए जब कोई स्ट्रेंजर्स घर में आते हैं या कोई गेस्ट घर में आते हैं तो ये दूसरी कमरे में चले जाते हैं, ये इनके सामने आते ही नहीं है। और इनकी कमज़ोरी की वजह से या खुद को छोटा समझने की वजह से ये कभी भी किसी के साथ खेलते नहीं है, अकेला रहना पसंद करते हैं। वैसे ही ये बच्चे, इनके मुंह से हमेशा लार टपकती रहती है। ये बच्चे को हमेशा ऐसे लगता है कि मैं इतना छोटा हूँ कि कुछ भी करने जाऊँ तो फिर उसमें गलती हो सकती है और लोग मुझ पे हंसेंगे। इसी वजह ये बच्चे किसी से मिलते जुलते नहीं है या कोई काम इनको कहे तो जो काम कहा गया है वही काम करते हैं, खुद के मन से कोई भी काम करता नहीं है। इनको कुछ भी समझाओ, इनको कुछ भी पढ़ाओ, इनके दिमाग में जाता ही नहीं है, ये इमीडिएटली भूल जाते हैं। अगर ऐसी समस्या है तो बराइटा कार्ब 200 हर सप्ताह इसका एक डोज देना, ये बच्चे में बहुत अच्छी डेवलपमेंट आपको नज़र आ सकती है।
स्मरण शक्ति कमी की नेक्स्ट दवा है एनाकार्डियम। इनमें इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स बहुत होता है और ये इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता कहाँ से है? तो उनके जो पेरेंट्स होते हैं, अगर वो माँ है या बाप है या दोनों की वजह से इनमें इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता है, क्योंकि वो इतने डोमिनेटिंग होते हैं या इतने वो हार्श होते हैं, इतने क्रूएल होते हैं कि ये अपने बच्चे को पूरा उनका कॉन्फिडेंस की धज्जियाँ उड़ा देते हैं। अगर ये बच्चा कुछ करने जाए तो वो करता तो है, तो एप्रिसिएशन की जगह उनको क्रिटिसिज्म मिलता है, तो बच्चे का कॉन्फिडेंस कम्प्लीटली चला जाता है। फिर बच्चों को उन पेरेंट्स के प्रति, फिर माँ हो बाप हो या दोनों हो, उनके प्रति बहुत हेट्रेड पैदा होता है। उनको देख के ही उनमें आग सी निर्माण हो जाती है। फिर ये बच्चे इस कारण की वजह से उनमें कॉन्फिडेंस की कमी आ जाती है। इनमें अचानक कॉन्फिडेंस गायब हो जाता है या कॉन्फिडेंस कम होने लगता है। ये बिल्कुल भुलक्कड़ हो जाते हैं, इनके दिमाग में कुछ रहता नहीं है। और इसी वजह से जब ये किसी भी परीक्षा का सामना करते हैं तब ये डर जाते हैं। इन्हें ऐसे लगता है कि भाई मैं इसमें फेल हो जाऊंगा। और इसीलिए अगर इनको कोई भी काम कहे कि ये तुझे काम करना है तो ये वहाँ में घबरा जाते हैं। क्यों? क्योंकि इनको ऐसे लगता है कि ये काम मुझसे हो नहीं पाएगा। इनको खुद के ऊपर ही भरोसा होता नहीं है और इसीलिए कोई भी काम करने से पहले इनके मन में फियर ऑफ फेलियर ये होता ही है। ये इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स की वजह से और कॉन्फिडेंस कम होने की वजह से। अगर ऐसी शिकायत है तो एनाकार्डियम 200 हर हफ्ते उस बच्चे को दे देना, इनकी ये प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो सकती है। स्मरण शक्ति कमी की नेक्स्ट दवा है लाइकोपोडियम। ये लाइकोपोडियम दवा हमारे मटेरिया मेडिका में कॉन्फिडेंस जिनका कम है उनके लिए सर्वप्रथम सोचने वाली दवा है। इस दवा का जो बच्चा होता है ये बहुत डरपोक स्वभाव का होता है। इसकी स्मरण शक्ति बहुत कम होती है, चीज़ें इसके ध्यान में आती नहीं है और इसका कारण होता है कि इनका कॉन्फिडेंस कम होता है और फियर ऑफ फेलियर ये उनमें डर होता है। डर की वजह से और कॉन्फिडेंस कम होने की वजह से इनमें स्मरण शक्ति की कमी होती है। अब ये डर क्यों होता है? क्योंकि उनको ऐसे लगता है भले बच्चा हो तो अगर मैं किसी चीज़ में फेल हो गया, किसी परीक्षा में फेल हो गया तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, लोग क्या सोचेंगे और मेरी इस समाज में क्या इज्जत होगी। भले बच्चा है तो मेरी इस कॉलोनी में क्या इज्जत होगी, मेरी इस बिल्डिंग में क्या इज्जत रहेगी। ये सोच के इसके मन में जो डर पैदा होता है, जिसकी वजह से जो कुछ पढ़ता है इसके दिमाग में वो रहता नहीं है।
और माँ बाप को लगता है कि इसकी स्मरण शक्ति में कुछ तो प्रॉब्लम आ गई है। ये बच्चे बहुत डरपोक होते हैं, तभी भी ये बहुत तानाशाही होते हैं, झगड़ालू होते हैं, बहुत गुस्से वाले स्वभाव के होते हैं। इमीडिएटली इनको गुस्सा आ जाता है, कोई इनको विरोध करे तो इनको अच्छा लगता नहीं है। वैसे ही उनसे बड़े लोगों का ये बहुत आदर करते हैं, लेकिन जिनको ये अपने से नीचे समझते हैं, भले इनकी दादी हो, इनके माँ बाप हो, जो इनके बहकाव में आ सकते हैं, जिनके ऊपर इसकी तानाशाही चल सकती है, इनके ऊपर ये इजीली गुस्सा निकाल सकते हैं, इनके ऊपर ये डिक्टेटोरियल हो सकते हैं। जब इनका स्कूल में ओपन हाउस होता है तब इनकी टीचर बोलते हैं ये बहुत ही इंटेलिजेंट है, ये बहुत ही नम्रतापूर्वक है, हर क्वेश्चन का ये बहुत ही अच्छा आंसर देता है। इसके पीछे एक रीज़न होता है। जो लाइकोपोडियम बच्चे होते हैं उनको हमेशा ऐसे लगता रहता है कि मैं मेरे क्लास टीचर का फेवरेट बनूं और इसीलिए वो हमेशा फर्स्ट बेंच में रहना पसंद करते हैं। जिस विषय के बारे में थोड़ा सा भी ये जानकारी ये इनमें रहती है तो वो विषय के बारे में अगर इनके क्लास टीचर ने कोई प्रश्न पूछ लिया तो ये इमीडिएटली हाथ ऊपर कर देते हैं, क्योंकि वो यह जताने की कोशिश करते हैं कि मैं भी ये सब्जेक्ट में कम नहीं हूँ। ये थियोरेटिकल नॉलेज नॉलेज लेना पसंद करते हैं, किताबें बहुत सारी पढ़ना पसंद करते हैं, क्योंकि इनको हमेशा अपने टीचर के अच्छे बुक में रहना यानी गुड बुक में रहना पसंद होता है। लेकिन इनकी टीचर जब इनके पेरेंट्स के साथ बात करती है कि ये बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, हमेशा क्लास में नम्रतापूर्वक रहते हैं, तब इनके जो माँ बाप है वो कंफ्यूज हो जाते हैं। वो मन में कहते हैं कि एक बार आप घर पे आके देखिए, फिर आपको असली बात समझ में आएगी। वैसे ये बच्चे अंधेरे से डरते हैं, अकेले रहने से पर बहुत डरते हैं, डरावनी फिल्म से डरते हैं, रात में डर कर उठ जाते हैं। अगर ऐसी तकलीफ़ें हैं जिनको लिखने में बहुत प्रॉब्लम आ रही है, गलतियाँ कर रहे हैं, बोलने में प्रॉब्लम आ रही है, बोलने में गलतियाँ कर रहे हैं, कॉन्फिडेंस कम की वजह से वह अपने शिक्षा में आगे नहीं जा पा रहे हैं, उनकी कैपेसिटी है लेकिन उतने मार्क्स उनमें आते नहीं हैं, तो आप लाइकोपोडियम 200 एक खुराक हर हफ्ते इनको दीजिए। इनकी आत्मविश्वास की ये प्रॉब्लम है ये बहुत हद तक कम हो सकती है। फॉस्फोरिक एसिड, स्मरण शक्ति कम जिसमें है उन बच्चों के लिए फॉस्फोरिक एसिड बहुत इंपॉर्टेंट दवा है। ये बच्चे दुबले पतले कमज़ोर नज़र आते हैं, इनके आंखों के नीचे काले घेरे आते हैं, जैसे कि ये बच्चे बीमार हैं, बाल सफ़ेद होने लगते हैं, बाल झड़ने लगते हैं, बच्चे उदास नज़र आते हैं, कोई काम में इनका मन नहीं लगता, स्पेशली मानसिक काम में इनका मन नहीं लगता।
जब कोई कार्य करने जाते इमीडिएटली थक जाते हैं, पढ़ाई में बैठते इमीडिएटली थक जाते हैं, अभी अभी पढ़ा है अभी भूल गए, इतनी स्मरण शक्ति की कमी इनमें रहती है। और स्पेशली जब सुबह उठते हैं तो कोई भी मानसिक कार्य कर नहीं पाते। अगर ऐसे सिम्टम है, फॉस्फोरिक एसिड 30 हर हफ्ते एक खुराक इन मरीज को देना। स्मरण शक्ति कमी की जो दवा है मेडोराइनम, इनमें स्मरण शक्ति बहुत ही कमज़ोर होती है। ये बच्चे तारीखें और नाम में गलतियां करते हैं। ये दूसरे का नाम तो छोड़ दो, अपने जो दोस्त है और खुद का नाम भी भूल जाते, इतनी इनमें स्मरण शक्ति की कमी होती है। बच्चे लिखते समय स्पेलिंग मिस्टेक करते हैं, बच्चे लिखते समय अक्षरों में बहुत गलतियां हो जाती है। वैसे ये बच्चे में इतना कॉन्फिडेंस कम होता है कि कुछ भी काम करने से पहले डर जाते हैं और ये काम दूसरे दिन टालते रहते हैं कि मैं आज नहीं कल करता हूँ, कल करता हूँ। वैसे ये बच्चे बहुत ही ईर्ष्यालु, चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं, ये बहुत ही इम्पेशंस बच्चे होते हैं। वैसे जब ये बच्चे सोते हैं तो पेट के बल सोते हैं या सीने के नज़दीक अपने दोनों घुटने लाते हैं और वो सोते हैं। वैसे ये जो बच्चे होते हैं ये दिन में बहुत चिड़चिड़े होते हैं, लेकिन रात में इनका चिड़चिड़ापन दूर हो जाता है। रात को ये बहुत ही खुश नज़र आते हैं। अगर ऐसे कुछ symptoms है तो मेडोरिनम 200 हर सप्ताह या हर 15 दिन में एक बार दीजिए। ऐसे 2 महीने देने के बाद आपको इन बच्चों में ये स्मरण शक्ति का जो प्रॉब्लम है ये बहुत हद तक कम होते हुए नज़र आ सकेगा। स्मरण शक्ति की कॉमनेस्ट दवा है नेट्रम मोर। ये बच्चे बहुत ही दुबले पतले कमज़ोर नज़र आते हैं, बोलना चलना लेट सीखते हैं, वैसे ही कॉन्फिडेंस बहुत कम होता है। ये सेंसिटिव होते हैं, इनको कोई डांटे धमकाए फटकारे बड़ी जल्दी रो देते हैं, लेकिन कोई समझाने जाए तो वो और रोना स्टार्ट करते हैं। इनको नमक बहुत पसंद होता है, वैसे ही घी या तेल से बनाई हुई चीज़ें इनको पसंद नहीं होती, रोटी पसंद नहीं होती, दूध कई बच्चों में पसंद आता है, कई बच्चों में ये नापसंद होता है। वैसे ही ये इतने फॉरगेटफुल होते हैं कि मैं कुछ अभी बोलने जा रहा हूँ या कुछ लिखने जा रहा हूँ, ये इनके ध्यान में नहीं रहता। वैसे ही कुछ पढ़ने जा रहा हूँ, पढ़ते हैं इमीडिएटली भूल जाते हैं। इनमें एक विचित्र बात होती है, ताज़ा घटनाएं इनको भूल जाते हैं, वैसे ही जो पुरानी घटनाएं बराबर याद रहती है। अगर ऐसे symptoms है, नेट्रम 200 हर सप्ताह इनको दीजिए, एक खुराक हर सप्ताह 2 महीने देने के बाद इनकी ये जो प्रॉब्लम है बहुत हद तक कम हो सकती है। स्मरण शक्ति की कमी की सबसे और एक अच्छी दवा है इथुजा। इथुजा ये जो दवा है इसका जो रोगी होता है ये बहुत ही दुबला पतला और कमज़ोर व्यक्तिमत्व होता है। ये जो बच्चा होता है इसकी जो कमज़ोरी है ये उसके गर्दन की आसपास की तरफ ज़्यादा दिखाई देती है।
अंदरूनी बेचैनी और दिमागी कमजोरी, ये इस दवा का प्रमुख लक्षण है। वैसे ये जो बच्चा होता है इसकी स्मरण शक्ति इतनी कमज़ोर होती है कि यह परीक्षा में बहुत डरता है। ये जब पढ़ाई में बैठता है तो पढ़ाई करते करते दिमाग थक जाता है और दिमाग थक जाने की वजह से इसको परीक्षा के वक्त बहुत डर लगता है, दिमाग खाली खाली सा लगता है और जो कुछ पढ़ा हुआ है फिर इसके ध्यान में रहने में बहुत कठिनाई आती है। अगर ऐसे कुछ symptoms है तो परीक्षा के पहले एक महीने पहले इथूजा थर्टी दिन में दो बार आप शुरू कर देना। पढ़ाई करते समय जो दिमाग थक जाता है उसके लिए ये सबसे अच्छी दवा है जिससे उनकी पढ़ाई ठीक से हो पाएगी। कॉन्फिडेंस कम होने की वजह से जब स्मरण शक्ति में प्रॉब्लम आती है तो उसकी सबसे बेहतरीन दवा अर्जेंटिकम नाइट्रिकम है। ये बच्चे बहुत ही दुबले पतले कमज़ोर नज़र आते हैं, बूढ़े जैसे लगते हैं। ये जो बच्चे होते हैं स्मरण शक्ति इतनी कम होती है कि कोई भी कार्य करने से पहले इनके मन में एक डर सा आ जाता है कि ये कार्य मुझसे होगा या नहीं होगा, मैं इसमें सफल हो पाऊंगा या नहीं हो पाऊंगा। इसीलिए परीक्षा के पहले या परीक्षा के समय इनको लूज मोशन की प्रॉब्लम आती है। स्टेज परफॉर्मेंस करना है, डर जाते हैं, कहाँ भाषण देना है, डर जाते हैं। अगर ऐसी शिकायत है तो परीक्षा के पहले पंद्रह दिन पहले अर्जेंटिकम नाइट्रिकम दिन में दो बार थर्टी पोटेंसी में आप यह स्टार्ट कीजिए। इनकी ये प्रॉब्लम बहुत हद तक कम हो सकती है। ये बच्चे मीठा खाना या नमकीन खाना बहुत पसंद करते हैं, लेकिन जब मीठा खाते तो इनको पेट की शिकायत आने लगती है। वैसे ही ऊंची मंजिल की जो इमारतें होती है या किसी नई जगह जाना है या भीड़ भाड़ वाली जगह में जाना है तो ये बहुत डरते हैं। अगर ऐसी शिकायत है तो अर्जेंटिकम 200 पोटेंसी में आप इन बच्चे को यह मेडिसिन प्रिस्क्राइब कीजिए। ये जो प्रॉब्लम है ये कम्प्लीटली चली जा सकती है। स्मरण शक्ति कमी का जिन बच्चों में प्रॉब्लम है उनको पिक्रिक एसिड एक बहुत ही महत्वपूर्ण दवा है। पिक्रिक एसिड में यह एसिड ग्रुप आता है, इसीलिए ये जो बच्चे होते हैं मानसिक या शारीरिक श्रम से थक जाते हैं। जब ये पढ़ाई में बैठते हैं तो पढ़ाई करते करते इनका सिर दर्द चालू हो जाता है, आत्मविश्वास की बहुत कमी होती है, ये ठीक से कंसंट्रेट कर नहीं पाते। और जब ये पढ़ाई में बैठते हैं तब पढ़ाई करते समय इनकी स्पाइन में एक जलन सी महसूस होती है। पिक्रिक एसिड थर्टी हर हफ्ते एक खुराक ऐसे दो महीने तक दीजिए, ये प्रॉब्लम कम हो सकती है।
स्मरण शक्ति की कमी की और एक दवा एगारिकस। ये जो बच्चे होते हैं इनका मानसिक विकास बहुत ही लेट स्टार्ट होता है, लेट डेवलप होता है। वैसे ही ये बोलने और चलने में बहुत लेट सीखते हैं। ये जो बच्चे होते हैं ये पढ़ाई में बहुत ढीले होते हैं। कोई भी चीज़ पढ़ी या पढ़ाई जाए ये इनके दिमाग में होती ही नहीं है। अभी पढ़ा भूल गए, जो पढ़ाई इनको पढ़ाई जाती है वो भी ध्यान में नहीं रहते। इसीलिए ये बच्चे स्कूल में जाने से भी बहुत कतराते हैं। ये बच्चे इतने कमज़ोर होते हैं कि इनके ध्यान में कुछ रहता नहीं है, इतना इनका दिमाग सुस्त होता है। अगर ऐसे symptoms है तो आप एगारिकस थर्टी हर हफ्ते एक खुराक यह तीन महीने स्टार्ट कर देना, ये बच्चे की ये प्रॉब्लम कम्प्लीटली ठीक हो सकती है। एलुमिना, यह रेमेडी स्मरण शक्ति के कमी जिन बच्चों में है इनके लिए बहुत ही बढ़िया दवा है। ये बच्चे बहुत दुबले पतले और कमज़ोर नज़र आते हैं। ये जो बच्चे होते हैं ये बहुत ही ज़िद्दी और चिड़चिड़े स्वभाव के होते हैं। मानसिक तौर पर बहुत ही ठंडापन, शिथिलता और जड़ता इनमें दिखती है। बहुत ही सुस्त दिमाग वाले बच्चे होते हैं। इनमें कॉन्फिडेंस की कमी होती है, वैसे स्मरण शक्ति की भी कमी होती है। ये जो बच्चे होते हैं इनको ईंटों के टुकड़े या खट्टी चीज़ें, वैसे ही चौक या चाय पत्ती या हमारी जो दीवारें होती है उनमें जो चूना लगा हुआ होता है ये खाने की बहुत इच्छा होती है। अगर ऐसे लक्षण है तब आप इनको एल्यूमिना थर्टी हर पंद्रह दिन में एक खुराक दीजिए। स्मरण शक्ति कमी की महत्वपूर्ण दवा कलकेरिया कार्ब भी है। कलकेरिया कार्ब, ये जो बच्चे होते हैं ये मोटे थुलथुले, वैसे ही इनका जो सिर होता है वो भी बड़ा होता है, पेट भी फूलेला होता है, इनकी टांग बहुत ही छोटी होती है और कमज़ोर होती है। ये बोलने चलने में बहुत लेट होते हैं। वैसे ही इनका दिमाग बहुत सुस्त होता है। कोई भी मामूली सी भी चीज़ अगर पढ़ने बैठे तो इनको वो चीज़ समझने के लिए बार बार पढ़ना पड़ता है। कोई मामूली चीज़ सीखनी है तो इनको बहुत वक्त लगता है। ये जो बच्चे होते हैं इनको अंज बहुत पसंद होती है। ये चिली पेशेंट होते हैं। ठंड मौसम में या कोई भी मौसम इमीडिएटली चेंज हो जाए तो इनको बहुत दिक्कत आ सकती है। कलकेरिया कार्ब 200 हर पंद्रह दिन में इनको एक खुराक देना। कॉन्फिडेंस कमी के वजह से जो स्मरण शक्ति में कमी आती है उनमें मटेरिया मेडिका में बहुत दो फेमस दवा है, एक है लाइकोपोडियम और एक है सिलिशिया। सिलिशिया ये जो बच्चे होते हैं ये बहुत ही दुबले पतले होते हैं। वैसे ही इनकी जो टांगें होती है ये बहुत ही दुबली होती है, इनकी हड्डियाँ बहुत नरम होती है और इसकी वजह से ये बहुत लेट चलना सीखते हैं। कोई भी मेंटल वर्क ये काम कर नहीं सकते क्योंकि मेंटल वर्क करने से ये थक जाते हैं। वैसे ही ये जो बच्चे होते हैं इनमें परीक्षा का बहुत डर होता है, मैं शायद परीक्षा में फेल हो या न हो, अगर मैं फेल हो जाऊंगा, ऐसा डर इनमें लगा होता है, भले वो कितने भी इंटेलिजेंट हो। ये बहुत ही विनम्र स्वभाव के होते हैं। वैसे ही ये किसी की बात टालते नहीं है, ये सुन के लेते हैं, लेकिन करते हैं अपने मन की। उनके सिर पे और जो गर्दन है उनमें चिपचिपा पसीना आता है, लेकिन पूरा शरीर बहुत एकदम सूखा हुआ नज़र आता है। हाथ और पैर इनमें बहुत ही बदबूदार पसीना आता है। अगर इनसे आप हस्तांदोलन करें, शेक हैंड करें, तो आपको पता चलेगा कि इनके हाथ बहुत गीले हैं। ऐसे अगर symptoms नज़र आ रहे, सिलिशिया 200 हर हफ्ते एक खुराक तीन महीने के लिए देना, इनकी ये प्रॉब्लम कम हो सकती है। स्मरण शक्ति कमी के प्रॉब्लम को हटाने के लिए अब तक हमने जो भी मेडिसिन देखी है उसके साथ 12 टिश्यू कालीफॉस 6x या 12x दिन में दो बार ऐसे आप दो महीने दीजिए। इन दवा के साथ ये दवा देने के बाद ये जो इनका स्मरण शक्ति का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल हट सकता है। अभी तक हमने जितनी भी होम्योपैथिक दवाइयाँ देखी, यह दवाइयाँ आपके नज़दीकी homeopathic doctor से सलाह लेकर ही आप यह मेडिसिन दे देना, या आपके homeopathic doctor जो कुछ मेडिसिन आपके बच्चों के लिए प्रिस्क्राइब कर रहे वही मेडिसिन आप लेना। ये वीडियो आपको कैसे लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए, वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you, thank you very much.